बंगे वीरे, मुझे कहानी सुने बिना नीन नहीं आते मैं कहानी सुनाओंगा तो सोजाएगी ये ना कहानी है अंगरेजी राज के उस वक्त की जब सब लोग उनके खिलाफ एक जुठ हो रहे थे सिवाए एक शक्स के क्योंकि उसको लगता था कि अंगरेज भुरे नहीं है उसका नाम था मंगा घर के किसी स्याने आद्मी को बला लो स्याना ही हो जी मैं वो तो उस दिन ऐसी नच्चों के साथ थोड़ा जिन्दगी की हर दोड में अबबल परिवार का सबसे लाइक लाड़ला काम दाम कुछ करना ने सारा दिन जरते ही रहना बस हाथों का तो पता नहीं पर उसके पैरों में जादू था पैसे नहीं ले सकते जी दादी कैती है इससे शफाच ली जाती है क्या तुम नोकरी करोगे? बंदूग मिलेगी जी तो धंड़ा बगड़ा? सच धजबन ठन चले किधर बदली हुई है कैसे आज ये नजर अपनी ही दुनिया का राजकुमार था वह और एक दिंग उससे अपनी राजकुमारी भी मिल गई राजकुमारी, कौट सर्गी किसे कानी सुनी है? चिपचप सुन आपके गाँ में दिल लगया जी राजाती लड़को को ना यह रोपने से सार फट जाते हैं नकुगडाई है वे, मार रही? तेरी रग में रखने जाओ कानी राजकुमारी शुरू की है तो उसे ही कातम करनी चाहिए मैं अपनी इपोती का रिष्टा एक अंग्रेज के नौकर से कर दूँ नहीं जी आपको गलत सहमी हुई है जी अंग्रेज बुरे लोग नहीं है वहाराजा के हुकम के मुताबिक आप सब को दो खाली करना कड़ेगा कान्दी जी ने कहा है कानून से बढ़ कर कुछ नहीं होता है कानून से बढ़ा खागा ओता है लाला जी सारा कुछूर मंगे का है जंड़े हार ले बस बुरा कीया मंगे ने मैं भंगे मिनाय शेट उसे दूखा दिया उसने हमको तुझे गया लगता है? तुम लोग की तकलीफ का हैसास नहीं मुझे? अगर तुझे तकलीफ का हैसास अता नहीं, तो अंगलेजों के तल्वेना चाड़ता तू? तू बड़ा मतलब भी निकला मंगे हैं, सिर्फ अपने बारे में सोचा, तू सच में फिरंगी होगी रहे हैं मुझे तुझे जावणा वक्त आगया हीरे, जैसे कुझ तैसा दिखाने का हद की खातर लड़ जा तू, अपनी जिद पे घर जा तू हद की खातर लड़ जातू, अपनी जिद पे घर जातू तू सच्चा जंगी, नहीं फिरंगी फिरंगी को राजकुमारी नहीं मिलेगी तू ना जार दादी ना बन मैंने निस मनी तो कहानी कहानी आगे तुझे खुद नहीं आती और मुझे सुनारा झाल झाल